नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता शर्मा स्वागत करती हूँ आपका Newidealkitchen में। आज मैं आई हूँ आपके लिए एक और नई recipe लेके। आज जो मेरी जो recipe है उसमें मैं बनाने जा रही हूँ चने के लड्डू। वही चने के लड्डू जो गर्मियों में खाए जाते हैं और जिनकी तासीर ठंडी होती है। वैसे तो इन्हें हम सर्दी और गर्मी दोनों में खा सकते हैं, लेकिन आज हम इसमें कुछ ऐसी चीज़ें डालेंगे जो स्पेशल गर्मियों के लिए लेके आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं लड्डू बनाना। ये जो लड्डू है इसे छोटे बड़े सभी बड़ी पसंद से खाते हैं और खुश होकर खाते हैं और सेहत के लिए भी बहुत काफ़ी लाभदायक होते हैं। इसके लिए हमें जो जो सामान चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। चलिए देखिए जो जो इंग्रेडिएंट हमने इनके लिए लिए हैं। ये हमने आधा किलो चने लिए हैं। ये वही चने हैं जिनका हम सत्तू बना के पीते हैं गर्मियों में और जो शरीर के ठंडक प्रदान करता है, इसलिए हमने ये भुने हुए चने लिए हैं। ये चने काफ़ी कुरकुरे हैं और अच्छी क्वालिटी के हमने ये चने लिए हैं। दाल मखाने लिए हैं। मखाने तो सेहत से भरपूर होते ही हैं और गर्मियों में ये ज़्यादातर खाए जाते हैं। वैसे तो इनको गर्मी सर्दी दोनों में खा सकते हैं। नारियल की बुरा ली है हमने एक कटोरी के करीब। बादाम लिए हैं। बादाम आंखों की रोशनी के लिए बहुत सेहतमंद होते हैं, आंखों की रोशनी के लिए बहुत अच्छे होते हैं और इन्हें सिर के दर्द और कोई भी शरीर में कमजोरी हो तो हम बादाम को भिगो के वैसे भी खा सकते हैं। खसखस ली है हमने पचास ग्राम के करीब। काजू लिए हैं, बूरा लिए, बूरा नहीं लिए हमने, बूरा की जगह लिए खांड, क्योंकि खांड की तासीर जो है ठंडी होती है। आप चाहे तो अपनी पसंद से धागे वाली मिश्री ले सकते हैं, बूरा ले सकते हैं, गुड़ ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। और ये हमने एक कटोरी के करीब लिया है, बड़ी कटोरी देसी घी। ये हमने शुद्ध देसी घी लिया है जो अपने हरे घर के बना हुआ है। और ये हमने फ्लेवर के लिए लिया है इलायची पाउडर। ये आपकी पसंद पे निर्भर करता है, आपका पसंद हो तो इसका फ्लेवर डालें, नहीं पसंद हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं लड्डू बनाना। सबसे पहले हमने गैस पे एक कढ़ाई रख ली। सबसे और कढ़ाई में डालेंगे हम एक चम्मच के करीब घी और हम अपने सारे जो ड्राई फ्रूट है उनको ड्राई रोस्ट कर लेंगे, जिससे इनका अगर थोड़ी बहुत सीलन हो तो वो दूर हो जाएगी और ये काफ़ी कुरकुरे हो जाएंगे और अच्छी तरह से पिस जाएंगे। और जब हम ड्राई फ्रूट को ऐसे भून के डालते हैं तो वो लड्डू हमारे कई दिनों तक चलते हैं, वो ख़राब नहीं हो सकते। ये लड्डू बनाकर हम कम से कम दस या पंद्रह दिन तक सेव कर सकते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे ताल मखाने, बादाम, काजू, इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा नहीं, हमें बस दो मिनट तक ही इनको लो फ्लेम पे पकाना है। इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे खसखस। खसखस को लगभग एक मिनट तक पकाना है। नारियल की बूरा, सभी चीज़ों को अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स और हल्का भुनने तक हम इसको पका लेंगे। इसको मिक्सी में पीसकर एक फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेते हैं। ये लीजिए हमारे ड्राई फ्रूट और चने दोनों चीज़ मिक्सी में पिस के हो गई हैं तैयार। अब हम इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आपस में। अभी हमारे मिक्स हो गए। अभी हम इसमें डाल देंगे अपना इलायची का पाउडर, अपनी खांड, मीठा आप अपनी पसंद के अनुसार कैसे भी डाल सकते हैं। अगर आप कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो कम डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं। खांड की तासीर ठंडी होती है, ठंडाई में अक्सर यही यूज़ की जाती है, सत्तू की ठंडाई हो या कोई भी हो। और कोई भी हम चीज़ जब भी, भी गर्मियों में बनाते हैं तो खांड का इस्तेमाल करें, स्वाद में भी अच्छी होती है और सेहत के लिए भरपूर है। ये हमने घी को थोड़ा सा गर्म करके इसमें मिक्स कर लिया। घी भी आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। सिर्फ हमें इतना ध्यान रखना है कि हमारे लड्डू बन के तैयार हो जाए, इतना घी हमें इसमें डालना है बाइंडिंग के लिए। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। और ये लीजिए हमारा मिक्सचर हो गया है तैयार। अब इससे अच्छी कंसिस्टेंसी आ गई है। अभी हम इससे अपने लड्डू बना के कर लेंगे तैयार। लड्डू का साइज आप अपनी पसंद से छोटा या बड़ा जैसा चाहे आप कर सकते हैं। अगर आपको छोटे लड्डू पसंद है तो आप छोटे बना सकते हैं, अगर आपको बड़े लड्डू पसंद है तो बड़े बना सकते हैं। और ये लड्डू इतने स्वादिष्ट बन के तैयार होंगे कि बड़े और बच्चे सभी खुश होकर खाएंगे। एक लड्डू और एक गिलास दूध सुबह ले लीजिए, दोपहर तक आपको भूख नहीं लगेगी। और ये सेहत के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू बनके हो गए हैं तैयार। ये सेहत से भरपूर और स्वाद में भी भरपूर लड्डू बनके तैयार हो गए हैं। इन्हें बच्चे बड़े सभी बड़े शौक से खाएंगे। एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाई दबाइए ताकि मेरी आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.